हाई देर दोस्तों वेलकम टो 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 चैनल नॉलेज इन जेनल मैं हूँ अमित कशप और आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे पांच ऐसे फैक्ट्स जिसको जानकर आप हैरान रहेंगे तो आप त्यार हो जाएए Most Amazing Facts जानने के लिए और दोस्तों अगर आप फस्ट टाइम इस चैनल पर आ रहे हैं तो दोस्तों मेरी ही रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजे और साथ लगे बेल आइकन को भी दबा दीजे ताकि आपको समय पर नोटि हमारा ब्रमाण इतना बड़ा है और इतने देशों ने इतने लडाईयां लड़ी हैं कि उस बारे में पूरा रिकॉर्ड तो कोई भी नहीं जानता लेकिन आप ये चीज जान लीजिए कि आज तक सबसे चोटी वार यानि कि सबसे कम समय तक चलने वाली वार सरफ 38 मिनित की यानि कि 38 मिनित के अंदर एक पूरे का पूरा देश कबजाया गया था जी हां ये वली जो वार थी या बोलें ये वली जो जंग थी ये एक देश जंजीबार और इंगलेंड के बीच में हुई थी जिसमें इंगलेंड जीता था जंजीबार ने सिर्फ 38 मिनित के अंदर ही अपना देश इंग्लैंड के हवाले कर दिया था दोस्तों बढ़ते हैं फैक्ट नमबर 4 की तरफ अगर आपको कफ की प्रॉब्लम है और आप विक्स वेपर अप लगाते हैं तो दोस्तों आप एक बात जान लीजिए कि विक्स वेपर अप कफ के दोरान अगर आप सिरफ अपने तलवों पे लगाने यानि कि पैर के बिल्कुल फीट के नीचे और जुराबे पैन लें तो कुछ मिंटों में आपकी कफ की प्रॉब्लम पर्मनेंटली खतम हो जाएगी बढ़ते हैं दोस्तों फैक्ट नमबर 3 की तरफ ये वाला फैक्ट हमारा जुड़ा हुआ है लियनाडो दा विंची से अगर आप ना जानते हो लियनाडो दा विंची कौन है ये वही पैंटर है जिन्होंने ये मशूर पैंटिंग पैंट की है दोस्तों ये मशूर पैंटिंग आपने कही न कहीं तो देखी होगी इस पैंटिंग का नाम भी आप जानते होंगे जो की है मोना लिसा लेकिन क्या पर जानते हैं कि इस पैंटिंग में मोना लिसा की आईब्रोज उन्होंने डिजाइन नहीं की थी बढ़ते हैं दोस्तों fact number two की तरफ और ये fact जुड़ा हुआ है human body से क्या आप जानते हैं कि हमारा right lung जी हाँ right lung जो होता है वो left lung से थोड़ा बड़ा होता है वो इसलिए दोस्तों क्योंकि left में हमारा दिल की placement इस तरह से हुई है कि हमारी body में left side पे space नहीं बचता है इसलिए हमारा right lung जो होता है वो जादा powerful और थोड़ा सा बड़ा होता है दोस्तों हमारा fact number one आज का fact नहीं है वो एक reality है और reality ये है दोस्तों in happier times आपको नींद कम required होती है अपने everyday life के लिए बशर्थ अगर आप sad है तो आपको सोने की अर्ज जादा होती है इसलिए अगर आप happy रहेंगे तो आपको कम सोना पड़ेगा अपने पुरे दिन चर्य के लिए लेकिन अगर आप हमेशा उदास रहेंगे तो आपको नींद जादा लेनी पड़ेगी अपने daily काम करने के लिए तो दोस्तों आज के अपिसोड में इतना ही ऐसे ही मज़िदार और important fact के साथ हम next episode में फिर से आएंगे आप चैनल को subscribe और वीडियो को like करना बिलकुल मत भूलिएगा and thanks for watching this video दोस्तों